नमस्कार करें दर्शकों नच्छत्र तक आपका अपना यूटूब चैनल मैं आपका जोतिश मित्रा अधित्य दुवेदी अगर आपको अपनी जन्र कुंडली का विश्रेशल कराना है तो 7800-771770 पर आपको वाट्सप करना है आज का विश्रेश बड़ा इंट्रेस्टिंग है आज आपको एक नई चीज सिखाएंगे तो चलिए चलते हैं अपने विश्रेश पर और आपको एक नई जानकारी देते हैं लाइक कर दीजिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो आज का विश्रेश है फॉर्यं ट्रब्यल विदेश यात्रा और विदेश में सेटल्मेंट विदेश यात्रा होगी की नहीं विदेश यात्रा आपकी कुंडली में योग है की नहीं है इसके बारे में जानेंगे बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा पहले मैं आपको कुछ चीजें बता दूँ कुछ लोग कमेंट करते हैं जब मैं पुस्तकें दिखा के आपको कुछ बताता हूं तो वो कहते हैं किताबी ग्यान वास्तों में बिना किताबों के ग्रंथों के पढ़े किस के पास ग्यान आएगा तो हाँ मेरे पास किताबी ज्यान है, गरंथ का ज्यान है और अपना अनुभव है किताबे मैं आपको इसलिए दिखाता हूँ ताकि आपको जोतिस की पुस्तकों के बारे में भी जानकारी मिले और मैं कितना इजी करके आपको यह एक एक चीजे खोल के बताता हूँ ताकि आपको चीजे पूर्ण समझ में आए, मैं कुछ भी छिपाना नहीं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ लोग समझें, समझ में आएगा तभी लोगों का इंट्रेस्ट बढ़ेगा करना जाता हूँ, तो इसलिए मैं बकाइदा एक वीडियो भी बना चुका हूँ जो तिस्की पुस्तकों के उपर जो लोग टॉपिक नहीं छूते हैं उस पे भी मैं वीडियो बनाता हूँ और कुछ लोग मेरे वीडियो को कॉपी भी करके बना रहे हैं मेरे पास काफी मेरे दर्सक मैसस करते हैं कि आपके वीडियो फला चैनल पर कॉपी है वीडियो तो कॉपी कर लेंगे लेकिन वह इसकिल कहां से लाएंगे वह समझाने की कला नहीं लाएंगे आप लोगों का प्रेम है इसने हैं इसके लिए मैं आप लोगों से हाथ जोड के आप लोगों का धन्यवाद करता हूँ बने रहिए सीखते रहिए और समझते रहिए चलिए शुरू करेंगे पहला सोत्र पहला सोत्र कहता है कि लगनेस बरह में भाव में हो लगनेस ट्वेल्थ में हो बरह में भाव में हो तो विदेश का योग बनता है, विदेश यात्रा भी हो सकती है。 सेटलमेंट भी. लगन किसको कहते हैं? यह कुंडली आपको लगन कुंडली देखना है。 लगन कुंडली का पहला घर यही उपर वाला होता है. तो यह पहला चत्रवुज पहला घर है. इसमें देखिए कौन सी गिंती लिखी है जो गिंती लिखी है वो यहां से देखिए उसके स्वामी ग्रह को देखिए जैसे मान लिया यहां पर साथ नंबर की गिंती लिखी हुई है तो साथ नंबर की गिंती का स्वामी कौन है सुक्र एसे आप देखिए, आपकी कुंडली में यहां कौन सी गिनती है, उसका स्वामी ग्रह कौन सा है, यहां से मिलाके, अगर वह ग्रह स्वामी ग्रह इस बरहमे घर में बैठा हुओ, इसी घर में हो यहां से गिनेंगे तो वो बरहमा घर पड़ेगा तो विदेश यात्रा का योग बनेगा और विदेश में निवास भी हो सकता है पर्मानेंट सेटल्मेंट भी हो सकता है दूसरे पे चलेंगे चतुर्थेस बरहमे घर में हो चतुर्थेस मतलब चौथे घर का स्वामी ये पहला घर हुआ तो यहीं से गिनिये एक दो तीन चार ये चौता घर हुआ आपको देखना कि आपके चौते घर में कौन सी गिंती लिखी है एक से बारा के बीच में कोई ना कोई गिंती होगी तो जैसे मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पर नौ नमबर की गिंती है ऐसे हैं आपके कुंडली में कोई गिंती होगी, अब देखिए उस गिंती का स्वामी काउन है, नौनमबर की गिंती का स्वामी काउन है, गुरू है, तो अगर यह गुरू इस बरहमें घर में लिखा हुआ है, तो विदेश यात्रा और विदेश का सेटल्मेंट बनेगा, या तो भी ऐसे लोग अपना जन्मस्थान परिवर्तित करके किसी अन्यस्थान पर अवस्च जाएंगे। कुछ लोगों में भागे भाव प्रबल होता है, कर्म भाव प्रबल होता है तो वो विदेश चले जाते हैं। अब कुछ लोगों में प्रबल नहीं होता है लेकिन ये दोनों योग होता है तो ऐसे लोग अपने जन्मस्थान से दूर किसी अन्यस्थान पर जा करके अपनी रोजी रोटी कमाते हैं तीसरे सुत्र पर चलेंगे लगनेस के उपर कई ग्रहों की दृष्टी हो लगनेस के उपर कई ग्रह देखते हों सामान ये दृष्टी नियम के अनुसार में यहाँ पर आपको समझाने वाला हूँ लगनेस कौन हुआ जो पहला घर है पहले घर में जो गिंती है उस गिंती का स्वामी लगनेस होता है मैं यहाँ पर मानता हूँ की तीन नंबर की गिंती है अब आप देखिए तीन नंबर का स्वामी कौन है बुद्ध ऐसे आप देखिए यहां लगन में कौन सी गिनती है उसका स्वामी ग्रह कौन सा है और वह कहां बैठा है मालिया यहां तीन है तो स्वामी बुद्ध हुआ और मैं मानता हूँ कि बुद्ध इस घर में बैठा हुआ है अब अगर बुधिस घर में है तो बुध से साथ में घर को गिनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ बुध से साथ में घर में अगर तीन ग्रह हूं या तीन से अधिक ग्रह हूं तो उनकी दिश्टी बुद्ध के उपर पढ़ेगी यानि लगनेश के उपर पढ़ेगी लगनेश को जादा से जादा ग्रह देखें तो विदेश यात्रा का योग बनता है जा तक हवाई यात्राएं करता है चौथे सूत्र पे चलेंगे चौथा सूत्र समझ लीजिए दौदस माने बरहमा घर बरहमा घर इसको कहते हैं तो यानि इस सूत्र का विचार बरहमे घर से करना है अब बरहमा घर में क्या चर रासी का ग्रह हो यानि बरहमे घर में कोई ग्रह आपका लिखा हो और वो चर रासी में हो तो मैं रासियों के सुभाओं के बारे में बता देता हूँ, बहुत आसान है, आप अंगली पर गिन सकते हैं ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, बिल्कुल कठिन नहीं है रासियां तिन प्रकार की होती हैं, चर, इस्थिर और दो सभाव, तो ऐसे आप अंगली पर गिन लीजें, अब जैसे ये हो गया तो एक दो तीन एक दो तीन चार पाँच छे तीनों पोर पर आप गिन लेजिए तो एक चार साथ और दस ये चर रासियां होती है चर माने चलाए मान और दो पाँच आठ ग्यारा ये कौन सी रासियां होती है इस्थिर यानि जो चलती नहीं है ये कस्ठान पे इस्थिर रहती है तीन, छे, नौ, बारा ये कौन सी रासिया होती है दुई सुभाव रासिया होती है यानि ये नस्दीक की दूरी को बताती है तो अगर आपके बनाहमे घर में एक नमबर, चार नमबर, साथ नमबर और दस नमबर की गिंती लिखी हो और उसमें कोई ग्रह हो तो आपके विदेश का योग या हवाई यात्राओं का योग बनता है 12 भाव में 84 का गरह यानि इसमें से कोई गिंती लिखी हो और कोई गरह बैठा हो तो हवाई यात्रा या विदेश यात्रा का योग बनेगा अगला चलते हैं आपको 5 नमबर समझाते हैं चौथे घर में, आठमे घर में अथवा बरहमे घर में चंद्रमा हो आठ नमबर की गिंती हो और चंद्रमा लिखा हो तो विदेश यात्रा या हवाई यात्रा का योग बनता है चार आठ पारा घर में नीच रासी में चंदर इस्थित हो तो विदेश यात्रा का योग बनेगा अगला देखें द्वादस में सनी इस्थित हो द्वादस भाव में या सनी की द्रिष्टी हो अगर आपकी लगन कुंडली में बरहमे घर में सनी लिखा हुआ है तो विदेस यात्रा की हواई यात्रा की या जन्मस्थान से दूर जाने के योग बन जाते हैं अब देखें ये सारी योग हर कुंडली में नहीं लागो होंगे कि सो के सो लोगों में क्योंकि कहीं कहीं योग भंग हो जाता है क्योंकि देशकाल पर स्थिती लगती इंदिर भर होती है मुंबई के किसी विक्ति में है अमीर परिवार से ठीक ठाक तो हवाई यात्रा होगा बहुत गरीब परिवार की कुंडली में अगर यहा जाता है जिसकी कुंडली में राजयोग नहीं है तो हवाई यात्रा के बज़ाए ट्रेन के दूर की यात्रा दे देता है मलब यहां योग क्या होता है दूर अस्थान की यात्रा का अपने जन्म अस्थान से अलग अस्थान पर सेटल्मेंट का तो बरहमे में सिक्क्यों की सनी कौन सग्रा है वायू कारक सनी वायू कारक है और बरहमा भाव का उंसा है विदेश का तो वायू मार्ग से विदेश जाने का योग बनता है हवायात्रा होती है अगर सनी बरहमे में हो इसी प्रकार से इसी सूत्र में कहरा कि 12 भाव में सनी की दृष्टी हो सनी के दृष्टी यहां कब पढ़ेगे? जब आपके कुंडली में सनी तीसरे भाव में हो, तो सनी की दसमी दृष्टी पढ़ेगी, सनी आपके कुंडली में छाठमे भाव में हो, तो सनी की साथमी दृष्टी पढ़ेगी, अत्वा सनी दसम भाव में हो, तो हवाई यात्रा अगर नौमे में दसमे में अथवा बरहमे में आपके ग्रह हो और कैसे हो ध्यान से सुनिये नौ दस और बाराना घर में सूर्य अगर हो तो एक नंबर की गिंती पर चंद्रमा है अगर इन तीनों घरों में दो नंबर की गिंती पर अगर इन तीनों घरों में कहीं भी मंगल दस नंबर की गिंती पर हो चाहे मंगल यहां हो चाहे मंगल यहां हो चाहे मंगल यहां हो तीन इन तीनों घरों में हो लेकिन दस नंबर की गिंती पर हो इस घर में इस घर में इस घर में बुद्ध छे नंबर की गिंती पर हो इन तीनों घरों में गुरु चार नंबर की गिंती पर हो इन ही तीनों घरों में सुक्र बारा नंबर की गिंती पर हो इन ही तीनों घरों में सनी साथ नंबर की गिंती पर हो तो उच्छ होता है और तब हवाई यात्राऊं का योग बनता है जातक विदेश जाता है घूमता कहलता है व्यवसाइक के लिए जाता है और विदेश सेटलमेंट भी हो सकता है यानि नौमे दसमे बरहमे उच्छ कागरा जो है विदेश का योग बनाता है अगले में मैंने दो सोत्र बता है दोनों सोत्र समान है लगन से बराहमे भाव को गिनना है लगन लगनेस यहां लगन नहीं है लगनेस है तो लगनेस माने लगन का स्वामी अब फिर से ध्यान से समझे लगनेस किसको कहेंगे आपके कुंडली में पहले घर में देखिए कौन सी गिंती है मालिया तीन नमबर की गिंती है अब आपको देखना है वो तीन नमबर की गिंती का स्वामी कौन हुआ बुद हुआ तो जो लगन में पहले घर में जो गिंती है उस गिंती के स्वामी को क्या कहेंगे लगनेस कहेंगे अब यहां पर जो गिंती है उसका स्वामी ग्रह जो है उसको देखिये कुंडली में कहा बैठा है अगर मैं यहां तीन नमबर मान लूँ तो स्वामी कौन हुआ तीन नमबर का बुद्ध कहा है यहां पर है तो जहां पर लगनेश कुंडली में होगा उससे बरहमे भाव को देखना है जहां पर लगनेश है ठीक उसके पीछे यही जहां लगनेश है आपका कुंडली में कहीं तो लगनेश कुंडली में जहां भी है उससे बरहमे घर में अगर ध्यान से देखिए बरहमे घर में अगर नीच रासी का ग्रह हो कमजोर ग्रह हो पीडित ग्रह हो सत्रु के घर का ग्रह हो यानि लगनेश से बरहमा घर कमजोर हो इसी प्रकार से कुंडली में जहां चंद्रमा बैठा है चंद्रमा से बरहमा घर अगर कमजोर है तो भी विदेश यात्रा का योग बनता है लगने से और चंद्र लगने से बरहमा भाव अगर कमजोर हो नीच का गरह बैठा हो सत्र से छेत्री गरह हो दो से अधिक गरह बैठे हूँ तो भी हवाई यात्रा और विदेश यात्राओं का योग बनता है तो कायत करम को लाइक करना है शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है और जो लोग वीडियो कॉपी कर रहे हैं उनसे आप सतर करेए क्योंकि वो वीडियो कॉपी करते हैं उनकी प्राइबेट कमपनिया होती है यो डूप से पैसा कमाने के लिए अगर देखिए ग्यान अगर किस जिसके पास है उसके पास गहराई है जब आप यहाँ पे अगर कोई कॉपी करेगा तो इतने अच्छे तरीके से आपको एक्स्प्लेइन नहीं कर सकता है क्योंकि जो जिस चीज का मास्टर होता है वो वही चीज एक्स्प्लेइन कर पाता है बढ़ यहां से तो नकली लोगों से बचिए अन्यथा आप अपनी जन्मकुंडली के लिए संपर करेंगे वो आपका पैसा खा लेंगे चलिए आज के लिए इतना ही जैसरी कृष्णा प्यार और दुलार देते रहिएगा ऐसे ही लाइक कर दीजे शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए